Hello students, welcome to my live class. Today I am going to start the solution of <clears throat> exercise 3.4। <clears throat> तो हम लोग आज जो है क्वेश्चन नंबर फाइव से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर तक आपको पिछले वीडियो में बताए थे और क्वेश्चन नंबर फोर तक आप लोगों को सोल्यूशन करवा दिया गया था। तो सारे क्वेश्चन वैसे ही हैं, आगे भी क्वेश्चन वैसे ही मिलेंगे। एक दो क्वेश्चन और आपको बताते हैं, फिर हम लोग थ्री ऑर्डर में ले चलते हैं, ठीक है आप लोगों को। <clears throat> तो थ्री ऑर्डर के क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद जो है एक साइज जो है आपका ख़त्म हो जाएगा। बहुत सारे क्वेश्चन आपको एक जैसे मिलेंगे, सब क्वेश्चन तो एक ही जैसे हैं। आप ट्राई करेंगे, बनाएंगे, जो नहीं आएगा उसको फिर कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर दीजिएगा, उसको हम जो है नेक्स्ट वीडियो में आपको बता देंगे। <clears throat> तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव है, ध्यान समझेंगे। दिया कि find the inverse of each of the matrices if it's given, यानी सॉरी इफ़ इट्स एग्जिस्ट, अगर एग्जिस्ट करता है तो उसका इन्वर्स निकालना है। तो मैट्रिक्स दिया है जिसका जो है देखिए यहाँ पे एलिमेंट है two one seven four, two one seven four दिया हुआ है। तो सबसे पहले इस मैट्रिक्स को ये मान लेते हैं। तो इसका हम लोग चेक कर लेते हैं कि इसका डिटर्मिनेंट पॉसिबल होगा कि नहीं होगा। तो इसका डिटर्मिनेंट जैसे निकालिएगा तो देखिए टू का होगा फोर में तो कितना होगा एट, मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस सेवन वन जा सेवन, कितना होगा one not equal to zero होगा। इसलिए जो है इसका इन्वर्स जो है क्या होगा, डिफाइंड होगा। ए इन्वर्स जो है डिफाइंड होगा, ठीक है, क्लियर। तो जब ए इन्वर्स डिफाइंड होगा तो इसको जो बनाने का तरीका देखिए आप, इसको क्या लिखते हैं हम लोग, A equal to I A, A equal to क्या लिखेंगे, आई ए। ए का वैल्यू देखिए यहाँ पे है टू वन सेवन फोर लिख दिए, इक्वल टू देखिए यहाँ पे आई, आई का वैल्यू क्या बताए थे वन जीरो जीरो वन लेने के लिए इंटू में ए। अब यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले आपको बताए थे कि इस वाले एलिमेंट को, इसको जो है आपको जो है वन बनाना है ना, तो ये किस में है आर वन में, तो अप्लाई कीजिए R one arrow one by two R one, इसका मतलब कि आर वन में वन बाई टू का मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, यानी टू से डिवाइड करना है। तो जैसे ही इसमें टू से डिवाइड होगा तो यहाँ पे क्या होगा वन, इसमें हो जाएगा वन बाई टू, यहाँ पे सेवन और यहाँ पे फोर, ठीक है। आर एच एस में देखिए वन में करेंगे टू का तो वन बाई टू हो जाएगा, ये जीरो रह जाएगा, ये जीरो और ये वन। फिर हम लोग क्या करते हैं, नेक्स्ट ऑपरेशन करते हैं यहाँ पे। <clears throat> तो यहाँ पे देखिए अगला ऑपरेशन क्या है, आर टू एरो। अब देखिए R two arrow seven R one, इसका मतलब कि इसमें सेवन का, आर वन में सेवन का मल्टीप्लाई करके और आर टू में से माइनस कर देना है। तो seven minus seven into one कितना हो जाएगा, seven minus seven equal to zero. इसका मतलब कि यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका जीरो हो जाएगा। तो इसको जीरो करने के लिए हमको करना है, तो R two arrow R two minus seven R one, ध्यान देंगे ऑपरेशन। तो देखिए अगर हमको आर टू में ऑपरेशन करना है तो आर वन से कोई मतलब नहीं है, तो आर वन वाले एलिमेंट को इसको और इसको उठा के वैसे रख देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे हम लोग, <clears throat> तो यहाँ पे आर वन का एलिमेंट देख सकते हैं आप, सेम है, ठीक है। अब are to वाला हम लोगों को करना है, तो are to में क्या करेंगे, देखिए ऑपरेशन क्या था, ऑपरेशन आपको यहाँ पे दिखाते हैं। ऑपरेशन आपको था R two arrow R two minus seven R one, ठीक है। तो अगर इसमें इसमें अगर आपने सेवन का मल्टीप्लाई कर दिया और इसमें से घटा दिया सेवन में से, तो ये जीरो हो जाएगा। और इसमें आप सेवन का करेंगे तो यहाँ देखिए फोर माइनस are to की जगह पे फोर हो जाएगा, फोर माइनस सेवन का कीजिएगा इसमें तो सेवन कीजिएगा तो सेवन बाई टू हो जाएगा, तो ये हो जाएगा फोर टू या एट माइनस सेवन कितना हो जाएगा, वन बाई टू हो जाएगा ये आपका, ठीक है। तो ये आपका वन बाई टू, इसका मतलब कि यहाँ पे सेवन के जगह पे जीरो आ जाएगा, यहाँ पे वन बाई टू आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है जीरो और वन बाई टू, जीरो और वन बाई टू हो गया। उसी तरीके से दूसरा दूसरा यहाँ पे कीजिएगा, इसका मतलब कि इसमें सेवन का मल्टीप्लाई करके इसमें से घटाइएगा तो कितना हो जाएगा, माइनस सेवन बाई टू, और इसमें सेवन का मल्टीप्लाई इसमें से घटाइएगा तो वन हो जाएगा। इसका मतलब कि दूसरा में आएगा माइनस सेवन बाई टू और वन, तो माइनस सेवन बाई टू और वन देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। चलिए अगला ऑपरेशन करते हैं हम लोग, ध्यान समझिए। अब हमको क्या करना है कि देखिए वन जीरो, यहाँ पे अब वन लाना है और यहाँ पे जीरो लाना है, ठीक है। तो यहाँ पे जीरो लाने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि यहाँ पे जीरो लाने के लिए इसमें से इसको घटा देते हैं, तो R one minus R two, तो R one arrow R one minus R two करते हैं अब। तो R one arrow R one minus R two करेंगे तो वन में से जीरो घटेगा वन होगा, और वन बाई टू में से वन बाई टू घटेगा तो जीरो हो जाएगा, और ये जीरो और ये वन बाई टू ऐसे उतार दिए हम। अब देखिए इसमें से फिर इसको घटाना है तो वन बाई टू माइनस, पहले से माइनस है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा सेवन बाई टू, कितना हो जाएगा सेवन और वन एट बाई टू कितना हो जाएगा कट के फोर, तो देखिए यहाँ पे फोर आ गया। फिर इसमें से इसको घटाना है तो जीरो में से वन घटेगा तो माइनस वन हो जाएगा, ये minus seven by two one वैसे ही हो गया सेम। क्लियर है यहाँ तक। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो नेक्स्ट देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए अभी वन बाई टू बचा है, तो इस वन बाई टू को हमको क्या करना है, वन बनाना है। तो वन बनाने के लिए हम क्या करेंगे कि इसमें are to में दो का जो है मल्टीप्लाई कर देंगे तो टू टू कट जाएगा, ये जीरो हो जाएगा। तो are to में दो का मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या लिखेंगे, R two arrow two R two, इसका मतलब कि are to में दो का मल्टीप्लाई करके किसमें लिख रहे हैं, are to में। तो यहाँ पे हो जाएगा, देखिए इससे कोई मतलब नहीं है, वन जीरो हो गया। अब देखिए यहाँ पे जीरो, ये वन बाई टू में जैसे ही टू का मल्टीप्लाई कीजिएगा तो देखिए यहाँ पे ये गलती लिखा one by two into two कीजिएगा तो टू टू कटेगा तो वन हो जाएगा, यहाँ पे वन होना चाहिए, ये वन है, ध्यान दीजिएगा आप, आप कॉपी में लिख लीजिएगा यहाँ पे क्या होगा, टू के जगह पे वन होगा, ठीक है। तो <clears throat> ध्यान से समझेंगे, यहाँ पे वन कर लीजिएगा आप लोग। अब देखिए वही सेम ऑपरेशन, टू का जो डिवाइड इसमें करना, मल्टीप्लाई इसमें करना है, तो ये फोर माइनस वन हो गया, इसमें टू का करेंगे तो माइनस सेवन, इसमें टू का करेंगे तो टू हो जाएगा, तो वन जीरो जीरो वन ये आ गया आइडेंटिटी मैट्रिक्स। और ये है ए इधर जाएगा तो क्या होगा, ए इनवर्स, तो ए इनवर्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, four minus one minus seven और टू, इस तरह से हो गया आपका।
देखिए अब आपको सेम इसी तरीके के सारे क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन हम लोग, <clears throat> अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन सिक्स नंबर क्वेश्चन देखिए सेम वही है, इसी तरीके से बनेगा। तो यहाँ पे पहले आप चेक कर लेंगे, टू थ्री जा कितना, टू थ्री जा कितना हो जाएगा, सिक्स और माइनस फाइव, यानी one not equal to zero होगा, तो इसका भी इनवर्स डिफाइंड होगा, क्लियर। <clears throat> तो इसका भी आप देख सकते हैं, इसका भी सॉल्यूशन आप यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे ये हो गया, फिर वही चीज़ है आपको ऑपरेशन देखिए यहाँ पे हम धीरे धीरे आपको स्क्रॉल करते जाते हैं, आप देखते जाएंगे और स्टेप्स आप जो है कॉपी में लिख करके बनाते जाएंगे, ठीक है। तो देखिए पहले वाले में ये ऑपरेशन आप कर लीजिएगा, इसको जो है आपको बनाने के लिए वन, ठीक है। सेम वही चीज़ आगे आप देख सकते हैं, स्क्रॉल हम करके दिखा रहे हैं आपको, और ये सेम ऑपरेशन आप करेंगे, ठीक है, अपने से आप कीजिए तब जाके आपको समझ में आएगा, ठीक है। कुछ क्वेश्चन आप अपने से बनाइए, सेम क्वेश्चन है और इसमें जो भी क्वेश्चन हार्ड होगा उसको हम बता देंगे। देखिए ये भी क्वेश्चन सेम है, three one, question number seven, three one five और टू, इसका भी आप देख सकते हैं ऑपरेशन। देखिए ये जो है कॉलम ऑपरेशन से बना हुआ है, तो कॉलम ऑपरेशन से भी बना सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे हम आपको कॉलम ऑपरेशन से यहाँ पे बनाए हुए हैं एक ठो, ठीक है। देखिए इसका ध्यान समझेंगे, इसका ऑपरेशन यहाँ है, यहाँ है, यहाँ है, तो कॉलम ऑपरेशन भी यूज कर सकते हैं, दोनों का आंसर सेम आएगा, आप रो ऑपरेशन से भी बना सकते हैं। यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर एट में भी सेम है, इसका भी डिफाइंड होगा। अब यहाँ पे हम यहाँ पे सामने न लिख करके यहाँ सा-, यहाँ पे लिख दिए ताकि आपको जो है समझने में भी आसानी होगा और पेज भी बचेगा इसमें, ठीक ना। तो इसलिए ये जो है ऑपरेशन आप कॉपी इसको जो है पॉज करके रोक रोक करके आप जो है इसको लिख लेंगे और लिख करके अपने से ट्राई करेंगे बनाने का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन में देखिए, नाइन भी वही क्वेश्चन है सेम, <clears throat> ठीक है। क्वेश्चन नंबर देखिए, क्वेश्चन नंबर टेन आते हैं हम लोग, तो क्वेश्चन नंबर टेन में देखिए ये भी सेम क्वेश्चन है, इसका भी इन्वर्स डिफाइंड है, ये भी कॉलम ऑपरेशन से बना हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका कॉलम ऑपरेशन और यहाँ पे इन्वर्स देखिए लास्ट में यहाँ पे इन्वर्स आ गया इसका। इसके बाद क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, इलेवन क्वेश्चन है टू माइनस सिक्स वन और माइनस टू है, ये भी क्वेश्चन आपको बना हुआ है, ये भी आपको जो है कॉलम ऑपरेशन से बना हुआ है, क्योंकि आप देखिए कॉलम ऑपरेशन से बना हुआ है इसीलिए यहाँ पे ए इक्वल टू ए लिखा है। अगर रो ऑपरेशन से बनेगा तो ए इक्वल टू क्या लिखा आएगा, आई ए, बताए थे आप लोगों को। और वही चीज़ देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व थोड़ा ध्यान से आप समझिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए ध्यान से, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में सिक्स है, यहाँ देखिए सिक्स है, उसके बाद क्या है, माइनस थ्री है, माइनस टू है और वन है। इसको पहले हम चेक कर लेते हैं कि इसका डिटर्मिनेंट है क्या आएगा। तो सिक्स में वन का मल्टीप्लाई कीजिएगा तो सिक्स होगा माइनस, फिर माइनस टू में माइनस थ्री कीजिएगा तो माइनस माइनस प्लस सिक्स हो जाएगा, लेकिन इस माइनस के चलते क्या होगा, माइनस सिक्स होगा, तो सिक्स माइनस सिक्स जीरो हो जाएगा। जीरो जो है क्या है, जीरो के इक्वल है, इसका मतलब कि इसका जो इन्वर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा, तो A inverse does not exist, ठीक है। तो ए इन्वर्स जो है एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो याद रखेंगे इस क्वेश्चन में केवल लिख लेंगे कि ए इन्वर्स इसका एग्जिस्ट नहीं करेगा, यानी ए इन्वर्स परिभाषित नहीं होगा। देखिए वो तो हो गया डिटर्मिनेंट के तरीके से आपको इन्वर्स चेक करना, ठीक है। लेकिन अगर आप इसका जो है एलिमेंट्री ऑपरेशन से ही बनाएंगे तो आपका इन्वर्स नहीं आएगा, क्योंकि एलिमेंट्री ऑपरेशन से क्या होता है रूल्स कि अगर इन्वर्स नहीं डिफाइंड होगा तो इसका मतलब कि हम जब भी एलिमेंट्री ऑपरेशन करेंगे तो उसके कहीं ना कहीं एक रो या एक कॉलम के सभी एलिमेंट क्या आ जाएगा, जीरो जीरो आ जाएगा। अगर एक रो या एक कॉलम के सभी एलिमेंट जीरो आ जाए तब उस केस में भी जो इन्वर्स डिफाइंड नहीं होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं हम उस मेथड से ही किए हुए हैं। तो एलिमेंट्री ऑपरेशन हम जैसे ही किए हैं तो यहाँ पे देखिए इस तरह से हम लोग का ये ऑपरेशन हुआ है पहला। उसके बाद जैसे नेक्स्ट ऑपरेशन हम किए हैं यहाँ पे तो देखिए यहाँ पे एलिमेंट क्या आ गया, जीरो आ गया ये वाला, देख सकते हैं आप। तो इसका मतलब कि इसका जो इन्वर्स होगा वो डिफाइंड नहीं होगा, क्योंकि सेकेंड रो में जो है क्या है, ऑल एलिमेंट क्या आ जा रहा है, जीरो आ जा रहा है, ठीक है, इसलिए इसका इन्वर्स डिफाइंड नहीं होगा। तो हम इतना क्यों करने जाएंगे, हम डायरेक्ट जो है डिटर्मिनेंट से चेक कर लेंगे, वो सबसे आसान तरीका है। अगर डिटर्मिनेंट की वैल्यू जीरो के इक्वल आ जाएगी तो इसका मतलब कि उसका इन्वर्स जो है डिफाइंड नहीं होगा। अब देखिए ये सेम क्वेश्चन है, थर्टी नंबर क्वेश्चन आप देख सकते हैं। थर्टी नंबर क्वेश्चन का सोल्यूशन आप इसको आप देख लेंगे और जो जो ऑपरेशन आपको दिया हुआ है वो ऑपरेशन आप जो है लिखते चलेंगे, ठीक है। ये ध्यान देंगे, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इस पर हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है। देखिए question number fourteen, question number fourteen भी देख सकते हैं आप। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन भी डिफाइन नहीं होगा क्योंकि टू टू या देखिए क्या आएगा, फोर माइनस ये फोर वन जा फोर, ये हो जाएगा, यानी जीरो आएगा, इसका भी इन्वर्स डिफाइंड नहीं होगा। तो इसका भी इन्वर्स देखिए, इन्वर्स डज नॉट एग्जिस्ट, हम एलिमेंट्री ऑपरेशन के तरीके से बनाए हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन ध्यान से समझिएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आ गया आपको थ्री ऑर्डर का। तो थ्री ऑर्डर का आपको एक बताते हैं। तो देखिए ये थ्री बाई थ्री ऑर्डर का मैट्रिक्स है और इसका इन्वर्स निकालना है। तो देखिए प्रोसेस सबका सेम ही है, बस ये थ्री ऑर्डर का है तो थोड़ा सा बड़ा होगा और क्या। <clears throat> तो question number fifteen, question number fifteen में ध्यान समझिएगा कि देखिए ए, ए यहाँ पे जो है एक मैट्रिक्स हो गया जिसका element one three minus two minus three zero minus five two five zero, ठीक है। तो इसको सबसे पहले क्या लिखेंगे, A equal to I A, A equal to क्या लिखेंगे, आई ए। ए मैट्रिक्स ये हो गया, आई का वैल्यू क्या हो गया, one zero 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 one zero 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 one into में कितना हो गया ए, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, आर टू एरो, देखिए यहाँ पे एलिमेंट्री ऑपरेशन क्या होगा, R two arrow R two plus three R one और R three arrow R three minus two R one. ऐसा क्यों करेंगे हम लोग कि यहाँ देखिए ध्यान समझिए, अगर हमको इसको जीरो बनाना है तो हम क्या करेंगे इसमें कि थ्री का इसमें मल्टीप्लाई करके और इसमें ऐड कर देंगे, ठीक है। अगर इसमें आर वन में थ्री का मल्टीप्लाई करके इसमें ऐड कर देंगे तो ये आर टू जीरो हो जाएगा। और यहाँ पे R three arrow R three minus two R one, इसका मतलब कि देखिए हमको दो दो ऑपरेशन करते हुए चल रहे हैं, दो दो ऑपरेशन करेंगे तो हमारा जो है ना क्वेश्चन जो है मतलब कि जल्दी बन जाएगा, छोटे में बन जाएगा, ठीक है, क्योंकि एक एक ऑपरेशन करेंगे तो बहुत बड़ा हो जाएगा, इसलिए दो दो ऑपरेशन आपको करके जो है बताते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए R two arrow R two minus three R one है और दूसरा में क्या है R three arrow R three minus two R one. तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि इस ऑपरेशन को करेंगे और फिर इस ऑपरेशन को करेंगे। तो हमारा ऑपरेशन आर टू और आर थ्री में है, आर वन में कोई ऑपरेशन नहीं है। तो आर वन वाले एलिमेंट को सबको लिख लेते हैं। देखिए तो one three minus two, one three minus two हो गया। अब हमको एलिमेंट्री ऑपरेशन करना है आर टू का, तो आर टू का करना है तो R two plus three R one है, तो आर वन में थ्री का मल्टीप्लाई करके इसमें जोड़ेंगे तो ये कितना हो जाएगा जीरो। इसमें जो है थ्री का मल्टीप्लाई करके जीरो में जोड़ेंगे तो ये कितना हो जाएगा नाइन। इसमें थ्री का करेंगे तो माइनस सिक्स हो जाएगा और इसको जोड़ेंगे माइनस फाइव में तो कितना हो जाएगा माइनस ग्यारह। उसके बाद आर थ्री वाला ऑपरेशन करेंगे हम लोग, तो R three minus two R one, तो आर वन में वन का टू का करके और इसमें से घटा देंगे तो टू माइनस, देखिए ध्यान समझिए फिर से, तो ये आपको है R three minus two one, तो आर थ्री कितना है two minus two R one का मतलब इसमें दो का मल्टीप्लाई करना है तो दो हो गया, कितना आ गया जीरो हो गया, तो ये जीरो हो गया आपका। ये हो गया आपका टू, इसमें टू का करेंगे तो सिक्स होगा, फाइव में से घटेगा तो कितना होगा माइनस वन, तो ये आपका माइनस वन हो गया। इसमें टू का करेंगे तो ये कितना हो जाएगा माइनस फोर, और जीरो में से घटेगा तो माइनस माइनस प्लस फोर हो गया, तो ये फोर हो गया आपका, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए ये वाला जो ये वाला जो रो है उसको उतार देंगे वन जीरो जीरो। अब यहाँ पे हम देखेंगे कि R two plus three R one है, तो R two plus three R one का मतलब कि इसमें थ्री का मल्टीप्लाई करके और इसमें जोड़ना है, तो थ्री का करेंगे तो थ्री प्लस जीरो थ्री हो जाएगा, इसमें थ्री का करेंगे तो जीरो प्लस वन वन हो जाएगा, जीरो प्लस जीरो जीरो हो जाएगा। उसके बाद क्या करेंगे कि R three arrow three R three arrow R three minus two R one operation करेंगे, तो इसमें क्या करना है दो का मल्टीप्लाई कर देना है, तो <clears throat> आर वन में दो का करके इसमें से घटाएंगे जीरो में से, तो कितना हो जाएगा माइनस टू, क्योंकि जीरो माइनस टू यानी माइनस टू हो, ठीक है। अब इसमें करेंगे टू का तो टू हो जाए जीरो हो जाएगा, जीरो में से जीरो घटेगा तो जीरो होगा, इसमें टू का करेंगे तो जीरो हो जाएगा, वन में से घटेगा तो वन हो जाएगा। तो इसका मतलब कि हमारे पास जो मैट्रिक आया वन थ्री माइनस टू, उसके बाद Zero nine minus eleven zero minus one four one zero zero three one zero minus two zero one, ये आपका आ गया। अब देखिए हम अगला ऑपरेशन क्या कर रहे हैं, अगला ऑपरेशन कर रहे हैं R one arrow R one plus three R three, R one arrow R one plus three R three and R two arrow R two plus eight R three, ठीक है। तो ये जैसे ही ऑपरेशन हम करेंगे तो देखिए क्या मिलेगा, ध्यान समझिए, हमको आर वन और आर टू में ऑपरेशन करना है तो आर थ्री से कोई मतलब नहीं है, तो आर थ्री वाले को हम लोगों को ऐसे ही छोड़ देना है। तो आर थ्री वाले को हम छोड़ देंगे ऐसे ही। तो आर थ्री देखिए यहाँ पे लिख रहे हैं, <clears throat> ध्यान समझिए, तो आर थ्री वाला जो भी एलिमेंट है उसको ऐसे उतार दिए हैं। अब जैसे ही यहाँ पे ऑपरेशन किए, यहाँ पे देखिए ये वाला जैसे एलिमेंट्री ऑपरेशन करेंगे तो देखिए हमको क्या मिलेगा, R one plus three R three. इसका मतलब यहाँ पे आपको करके दिखाते हैं, फिर हम एक ही बार डायरेक्ट लिखेंगे। तो R one plus three R three करना है तो आर थ्री में थ्री का मल्टीप्लाई करना करना है, ठीक है। तो थ्री का जैसे ही मल्टीप्लाई होगा तो ये जीरो हो जाएगा, तो जीरो अब प्लस वन कितना हो जाएगा, वन। अब उसके बाद यहाँ पे देखिए इसमें थ्री का करेंगे तो माइनस थ्री हो जाएगा और वहाँ पे थ्री है तो कट के कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो एक वन आया एक जीरो आ गया। अब देखिए इसमें थ्री का करें, सॉरी इसमें थ्री का करेंगे तो कितना होगा, फोर में ट्वेल्व हो जाएगा और इसको जोड़ना है माइनस टू में, क्योंकि आर वन में माइनस टू है तो माइनस टू जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा। तो वन जीरो टेन यही आएगा, वन जीरो टेन। तो यहाँ पे हम दिखाते हैं आपको वन जीरो टेन, देखिए आया हुआ है, लिख दिया इसमें। वैसे ही सेम चीज़ दूसरा ऑपरेशन आप कीजिएगा, दूसरा operation R two arrow R two plus eight R three. तो इसका मतलब कि आर थ्री में आप अगर एट का मल्टीप्लाई करके और are to में ऐड कीजिएगा तो कितना मिलेगा, देखिए तो इसमें कीजिएगा तो ये तो जीरो के चलते जीरो हो जाएगा, तो जीरो प्लस जीरो जीरो हो जाएगा। इसमें आठ का करेंगे तो माइनस आठ प्लस नौ कितना होगा, एक हो जाएगा। और इसमें कीजिएगा आठ का तो आठ चौके कितना हो जाएगा, बत्तीस, तो ये बत्तीस हो जाएगा। और इसको ऐड करना आर टू में तो are to में कितना है, माइनस का इलेवन है, तो ये कितना हो जाएगा, दो में से एक घटेगा एक हो जाएगा, तीन में से एक घटेगा तो दो हो जाएगा, इसका मतलब इक्कीस हो जाएगा। तो आएगा कितना, zero one twenty one, zero one twenty one ये आ जाएगा। तो देखिए जीरो वन ट्वेंटी वन आया हुआ है यहाँ पे। वैसे सेम जो ऑपरेशन यहाँ हुआ वही सेम ऑपरेशन हम लोग क्या करेंगे, इसमें करेंगे, ठीक है। तो इसमें जैसे ही करेंगे तो ये देखिए आपको मैट्रिक्स यहाँ पे आप करके देख लेंगे अपने से, ये मैट्रिक्स आपको मिलेगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है।
आप जो है वही सेम ऑपरेशन जो आपको ये ऑपरेशन आपको जो यहाँ दिया हुआ है वही सेम ऑपरेशन आप इसमें करेंगे तो आपको जो मैट्रिक्स मिलेगा नीचे वो मैट्रिक्स आपको ये मिलेगा। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब अप्लाइंग करते हैं हम लोग, ध्यान समझिए।
R three, R three arrow R three plus R two, इसका मतलब कि हमको ऑपरेशन करना है कि R three plus R two यानी आर थ्री आर टू जोड़ के आर थ्री में लिखना है। तो हम क्या करेंगे सबसे पहले कि यहाँ पे यहाँ पे हमको आर थ्री में ऑपरेशन करना है तो आर वन और आर टू से कोई मतलब नहीं है, तो आर वन आर टू ऐसे लिख लेते हैं, तो one zero ten zero one twenty one, ठीक है। अब देखिए आर थ्री और आर टू को ऐड करना है तो जीरो और जीरो जोड़ेंगे तो कितना होगा, जीरो, वन माइनस वन जोड़ेंगे तो कितना, जीरो, ट्वेंटी वन और फोर कितना है, ट्वेंटी फाइव, ये हो जाएगा। उस तरह से इसको करेंगे तो देखिए आया है minus five zero three minus thirteen one eight, ऐसी हो गया। अब देखिए इसको और इसको जोड़ना है आर थ्री के लिए, तो माइनस तेरह माइनस दो माइनस पंद्रह, वन जीरो वन एट और वन नाइन हो जाएगा ये, क्लियर। अब हमको क्या करना है कि यहाँ ध्यान दीजिए, अब यहाँ पे one zero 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 आ गया, यहाँ पच्चीस है तो इसको वन बनाना है, तो पहले हम क्या करेंगे कि आर थ्री में पाँच से डिवाइड कर दें, पाँच नहीं पच्चीस से डिवाइड करेंगे, तो पच्चीस से जैसे डिवाइड होगा तो देखिए क्या लिखेंगे, R three arrow one by twenty five R three, तो आर थ्री में पच्चीस से भाग लगाते हैं, तो ये देखिए ये आर वन आर टू से कोई मतलब नहीं है, आर वन आर टू लिख लिए। आर थ्री में करेंगे तो ये जीरो जीरो हो जाएगा क्योंकि जीरो में भाग लगाने से जीरो ही होगा, और ये पच्चीस में भाग लगाइएगा तो कितना होगा, वन हो जाएगा, पच्चीस पच्चीस कट के। उसी तरह से फिर राइट साइड में करेंगे तो माइनस पाँच जीरो तीन वैसे ही है, माइनस तेरह एक आठ वैसे ही है, इसमें पच्चीस से भाग लगेगा तो माइनस तीन बटा पाँच होगा, इसमें पच्चीस से भाग लगाएंगे तो एक बटा पच्चीस हो जाएगा, नौ बटा पच्चीस हो जाएगा ये, ठीक है। अब देखिए आपको जो है इस तरह का ये वाला जो है आपको सब मिल गया, ठीक है, ऐसे जीरो वाला भी मिल गया है। अब दस और इक्कीस को आपको जीरो बनाना है, तो दस और इक्कीस को जीरो बनाने के लिए क्या करेंगे, दिमाग लगाइए। अब यहाँ पे अगर इसमें, इसमें दस का जो है गुणा करके और इसमें से घटा देंगे दस में से आर वन में से, तो ये जीरो हो जाएगा, और इसमें इक्कीस का गुणा करके इसमें से घटा देंगे तो ये जीरो हो जाएगा, ठीक है, बाकी सब में कोई अंतर नहीं पड़ेगा। तो क्या करते हैं कि R one arrow R one minus ten R three, इसका मतलब कि हमको ऑपरेशन आर वन में करना है, तो आर वन में करने के लिए क्या करेंगे कि R one minus ten R three का मतलब क्या, आर थ्री में दस का गुणा करके और इसमें से घटाना है, ठीक है। और R two arrow R two minus twenty one R three का मतलब कि आर थ्री में क्या करना है कि इक्कीस का गुणा करके आर थ्री में इक्कीस का गुणा करके और आर टू में से घटाना है, मतलब कि हमको आर थ्री में कोई ऑपरेशन नहीं करना है। तो आर थ्री वाला एलिमेंट हम लिख लेते हैं, ऐसे लिख लिए, क्लियर। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं इसमें, ठीक है। तो सबसे पहले R one minus ten R three करेंगे तो आर थ्री, आर थ्री में टेन का मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये जीरो हो जाएगा, और वन में से घटाइएगा तो क्या होगा, वन, इसमें जीरो करेंगे तो जीरो हो जाएगा, जीरो में से घटाएंगे जीरो ही रह जाएगा, इसमें वन में टेन का करेंगे तो टेन हो जाएगा, वन में टेन का करेंगे तो टेन हो जाएगा, और टेन में से टेन घटेगा तो जीरो हो जाएगा, ये कंप्लीट हो गया। उसी तरीके से ट्वेंटी वन आर थ्री, अब देखिए आर थ्री में ट्वेंटी वन का करके इसमें से घटाना है आर टू में से, तो ये जीरो हो जाएगा, ये भी वन हो जाएगा। अब देखिए इसमें इक्कीस का करेंगे तो इक्कीस हो जाएगा, इक्कीस में से इक्कीस घटेगा जीरो हो जाएगा, और जीरो जीरो वन वैसे लिख दिए। वही सेम काम हम यहाँ जो है आर एच एस में करेंगे। तो देखिए यहाँ पे आर थ्री तो वैसे लिख लिए, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे देखिए लिखा जा चुका है। अब क्या करना है कि इसमें से इसको घटाना है, इसमें थ्री का मल्टीप्लाई करके घटाना है, ठीक है। तो जैसे ही माइनस फाइव माइनस कीजिएगा तो ये पहले से माइनस है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। और इसमें क्या करेंगे कि माइनस टेन, तो टेन का क्या करना है मल्टीप्लाई, तो टेन का कीजिए, तो टेन का जैसे कीजिएगा तो थ्री इंटू टेन बाई में कितना फाइव हो जाएगा, तो फाइव टू या टेन हो जाएगा आपका। तो ये कितना हो जाएगा माइनस फाइव प्लस सिक्स कितना हो जाएगा वन हो जाएगा, तो ये आपका वन आ गया। ऐसे ही जो है बारी बारी से सबका करेंगे। तो यहाँ देखिए कि अब इसमें जो है टेन का मल्टीप्लाई करके इसमें से घटाइएगा जीरो में से तो कितना हो जाएगा आपका माइनस टू बाई फाइव कटा देंगे, क्योंकि टेन बाई ट्वेंटी फाइव क्या होगा माइनस टू बाई फाइव हो जाएगा, क्योंकि माइनस चलते माइनस हो जाएगा। अब देखिए इसमें जो है फिर जो है क्या करना है टेन का मल्टीप्लाई, तो नब्बे हो जाएगा, नब्बे बाई पच्चीस और तीन में से घटा देंगे तो तीन माइनस नब्बे बाई पच्चीस करेंगे तो माइनस तीन बटा में <clears throat> क्या होगा पाँच हो जाएगा। वैसे ही दूसरा ऑपरेशन आर टू वाला करेंगे तो इसमें इक्कीस का गुणा करके आ इसमें तेरह माइनस तेरह में से घटाएंगे तो ये कितना हो जाएगा माइनस दो बाई पाँच। इसमें इक्कीस का गुणा करके एक में से घटाएंगे तो कितना हो जाएगा चार बटा पच्चीस। इसमें जो इक्कीस का गुणा करके आठ में से घटाएंगे तो ग्यारह बटा पच्चीस, ठीक है। और बाकी का वही रहेगा आपका ऑपरेशन, वही जो है एलिमेंट रहेगा आर थ्री में। अब देखिए यहाँ पे आ गया आपको आइडेंटिटी मैट्रिक्स, तत्समक आव्यूह आ गया। तो जैसे ही आया तो इसका वैल्यू वन हो जाएगा आपका, इसका वैल्यू जैसे ही वन होगा तो आपको जो है ए ए इनवर्स क्या मिलेगा, ये ए इनवर्स हो गया, तो ए इनवर्स इक्वल टू ये वाला मैट्रिक्स मिल जाएगा यहाँ पे, यही इसका इनवर्स होगा, ठीक है। तो तीन ऑर्डर का, तीन ऑर्डर का इनवर्स, तीन ऑर्डर के मैट्रिक का इनवर्स निकालने के लिए थोड़ा सा लंबा होता है, लेकिन आप दो दो ऑपरेशन यूज करेंगे तो छोटा हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हो गया आपका। तो वैसे ही सेम क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, सेम क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन वैसे ही है, आप बनाएंगे। सिक्सटीन भी है क्वेश्चन, देखिए सिक्सटीन का ऑपरेशन आप देखते जाइए। सिक्सटीन का ऑपरेशन आपको मिलेगा इस तरह से, R one arrow one by two R one, यहाँ देखिए R two arrow R two minus five R one, उसके बाद तीसरा ऑपरेशन आर थ्री, इस सब लिखते जाएंगे कॉपी पे आप, और कॉपी पे लिखते जाएंगे फिर अपने से करेंगे, ठीक है। या अपने से भी कोई भी ऑपरेशन कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं कि यही ऑपरेशन करेंगे तो आएगा, ये आपको याद नहीं रहेगा, इसलिए आप अपने से ऑपरेशन करके ट्राई करेंगे, ठीक है। तो इस तरह से आपको जो है इस तरह से मिला हुआ है, अगर आपको डाउट होगा तो इसमें देख लेंगे। अब देखिए अगला क्वेश्चन है लास्ट, इसमें लास्ट ही क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, ध्यान समझिए, क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन है।
कि matrices A and B will be inverse of each other only if. हाँ, ये देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है, बोर्ड एग्जाम या कॉम्पिटेटिव एग्जाम में। आपको कॉन्सेप्ट का ये जो है क्वेश्चन दिया हुआ है, बिल्कुल कॉन्सेप्ट है। कॉन्सेप्ट में आपको बताए थे कि ए और बी अगर दो मैट्रिक्स है तो दोनों मैट्रिक्स जो है एक दूसरे का इन्वर्स कब कहलाएगा, यानी इन्वर्टेबल कब होगा, जब A B equal to B A equal to I होना चाहिए, ठीक है। A B equal to B A equal to क्या होना चाहिए, आई। तो देखिए इसमें कौन सा ऑप्शन है, A B equal to B A equal to I, तब जाके उस केस में A inverse equal to B होता है, या तो बी इनवर्स इक्वल टू कितना होता है, ए होता है। तो ए इनवर्स बी इनवर्स कब डिफाइंड होगा, यानी ए और बी आपस में इन्वर्टेबल मैट्रिसेस कब होगा, जब A B equal to B A equal to क्या होगा, आई होगा। क्लियर। तो ऑप्शन नंबर कौन होगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से जो है ये एक्सरसाइज आपका ख़त्म हो गया। इसके बाद एक मिसलिनियस एक्सरसाइज है, उसको भी हम लोग कर लेंगे, लेकिन इसमें जो भी आपको डाउट होगा वो ज़रूर आप जो है बताएंगे, ठीक है। आपको ऑपरेशन बता ही दिए, उससे क्वेश्चन आप बनाएंगे। और हम लोग नेक्स्ट जो है वीडियो में अब मिसलिनियस के क्वेश्चन करेंगे, जो जो उसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा उसको करेंगे, जो आसान होगा आप अपने से बनाइएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, थैंक यू।